जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily read book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग 28 दिसंबर 2020 का पेपर देखेंगे और यह फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है, यानी हमारा एग्ज़ाम 28 दिसंबर को ही प्रारंभ हुआ था। तो पहला दिन का पेपर है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो जिस पेपर का हम अध्ययन करेंगे वो उनसठवां पेपर होगा, यानी इससे पहले हम लोग अंठावन पेपर का अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने उन सभी पेपर को नहीं देखा है या उन सभी वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही playlist लिंक दिया हुआ है, वहां से आप एक एक करके देख लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि इन सभी पेपर का pdf आपको मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही Telegram link दिया हुआ है, वहां से आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और वहां से बिल्कुल मुफ्त में, वहां एक भी रुपया आपको देने की आवश्यकता नहीं, बिल्कुल फ्री में आप pdf को डाउनलोड करके एनालिसिस कीजिए, पढ़िए और सफल होइए। मेरी शुभकामना है कि आप जितना जल्दी सफल हो जाएंगे, अपने माता-पिता का नाम रोशन करेंगे, अपने आप अपने घर में अपने माता-पिता का सहारा बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर भारत के सेवन सिस्टर राज्यों का सदस्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा सिक्किम। किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा मोल। अगला प्रश्न है, ये यूनोलॉजी टेस्ट का प्रश्न है और रीजनिंग का प्रश्न है। लेखक कलम का इस्तेमाल करते हैं तो दर्जी सुई का इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रश्न है, कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसरो ने किस वर्ष में मार्स ऑर्बिटर की शुरुआत की थी? तो मार्स ऑर्बिटर यानी मंगलयान की शुरुआत 2013 में किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा डीआरडीओ द्वारा विकसित एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? तो इसका आंसर होगा पिनाका। अगला प्रश्न है, उबंटू क्या है? तो उबंटू है ऑपरेटिंग सिस्टम।
अगला प्रश्न है, सर्वी सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो सबरीमाला मंदिर केरल में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? बुलंद दरवाज़ा दिल्ली में स्थित नहीं है, यह फतेहपुर सीकरी में स्थित है, जबकि अलाई दरवाज़ा, इंडिया गेट और हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। वर्ष 2019 के लिए पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार की से किसे सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर होगा अच्युतन नंबूदिरी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने साबरमती से लेकर डांडी तक प्रसिद्ध नमक मार्च शुरू किया था। डांडी गुजरात के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर होगा नवसारी जिले में। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर और इंटरनेट के डोमेन में यूआरएल का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर होगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह किसने कहा था? तो इसका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक ने। एक अप्रैल 2019 से किन दो बैंकों को बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया था? तो इसका आंसर होगा विजया बैंक और देना बैंक। निम्नलिखित में से कौन सहजीवी संबंध को दर्शाता है? तो काई, काई सहजीवी संबंध को दर्शाता है। अगला प्रश्न है, भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा शिमला में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा मालदीव। मालदीव बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है। प्रार्थना समाज में सॉरी प्रार्थना प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर होगा आत्माराम पांडुरंग। अगला प्रश्न है, इनमें से दक्षिण अमेरिका के कौन से दो देश स्थल अवरुद्ध हैं? तो इसका आंसर होगा पैराग्वे और बोलीविया। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित थीम का नाम क्या था? तो इसका आंसर होगा जैव विविधता यानी biodiversity. Which of the following disease is cause by a virus? तो इनमें से कौन सा रोग है जो वायरस द्वारा फैलता है? तो इसका आंसर होगा चिकन पॉक्स। अगला प्रश्न है, Which Indian state has the longest mainland coast line? तो कहता है सबसे तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर होगा गुजरात। अगला प्रश्न है, भारत की संसद द्वारा पर्यावरण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पारित किया गया था। निम्नलिखित में से किस माध्यम से ध्वनि नहीं जा सकती है? तो निर्वात में ध्वनि नहीं जा सकती है, जबकि इस्पात में अधिक गति से जाती है, दूध में उससे थोड़ा कम और वायु में उससे थोड़ा कम गति से प्रकाश जाएगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। सेरीकल्चर शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सेरीकल्चर रेशम की खेती से संबंधित है। अगला प्रश्न है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 किस शहर में आयोजित किए गए थे? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स गुवाहाटी में आयोजित किए गए थे। अगला प्रश्न है, in general the most appropriate average value in measuring central tendency is. ये मैथ का प्रश्न है, इसका आंसर मीन होगा। अगला प्रश्न है, महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र क्षेत्रक उपक्रमों की सूची में निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी शामिल है? तो इसका आंसर होगा कोल इंडिया लिमिटेड। भारत के किन दो शहरों के बीच पहली semi high speed train Vande Bharat express चलती है? तो इसका आंसर होगा नई दिल्ली और वाराणसी। और वंदे भारत का पूर्व नाम था ट्रेन अट्ठारह। चित्रकला की पटचित्र शैली निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे पुरानी और लोकप्रिय कला है? तो इसका आंसर होगा उड़ीसा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे? तो इसका आंसर होगा नीलम संजीव रेड्डी। ये पहली बार में हार गए थे और दूसरी बार में निर्विरोध राष्ट्रपति बने थे। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेड क्वार्टर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा दी हेग में। अगला प्रश्न है, गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो गोबी मरुस्थल एशिया में स्थित है। राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो राजतरंगिणी के लेखक कलहन हैं। जयदेव गीत गोविंद के लेखक हैं। मेघदूत के लेखक कालिदास हैं। कुमार संभव के लेखक भी कालिदास हैं।
पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच किस वर्ष में हुआ था? तो ये पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। और पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था और पानीपत का तीस, तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा जापान। अगला प्रश्न है, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो इसका आंसर होगा पाँच सौ बावन। अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो इसका आंसर होगा Shri Guru Gobind Singh ji. Word man out का प्रश्न है, चौक, मार्कर, पुस्तक, पेन। तो ये सभी लिखने वाला है, जबकि पुस्तक पढ़ने वाला है। अगला प्रश्न है, सुकन्या समृद्धि योजना क्या है? सुकन्या समृद्धि योजना बालिकाओं के लिए एक लघु जमा योजना है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के किस भाग को उसका मस्तिष्क कहा जाता है? तो सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन साथ में कारण ज़रूर बताइएगा कि क्यों नहीं अच्छा लगा, ताकि आगे वो वीडियो को इम्प्रूव किया जा सके, उस गलती को दूर किया जा सके। आज का जो वीडियो था उनसठवां वीडियो था था इससे फिर नेक्स्ट वीडियो में हम साठवां वीडियो के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। पढ़िए, बढ़िए, समझिए और देखिए, जहां आपको प्रॉब्लम होती है वहां सीखिए, और जो आपको आ रहा है उसको भी बार-बार रिवीजन करते रहिए। आपको आगे जो भी एग्ज़ाम होगा उसमें सफल होके दिखाना है, और मुझे इच्छा है कि आप सफल हों। इस चैनल से जो भी जुड़े हुए हैं, हम चाहेंगे कि वो वो सफल हो। अच्छी तरह से आप अगर मेहनत कीजिएगा तो सफल ज़रूर होइएगा। तो बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, नमस्कार।